हो दोस्तों, आप सबों का INDRA ENGLISH Classes में फिर से एक बार स्वागत है। हम लोग Tense पढ़ रहे हैं, तो अभी तक हम लोग प्रेजेंट Tense पर है। प्रेजेंट Tense का फोर काइंड्स देखे, present indefinite, present imperfect, present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, और सबका यूज भी देखे, है ना, सबका स्ट्रक्चर, Identity, एग्जाम्पल, एग्जाम में सवाल कैसे पूछा जाएगा वो सारा चीज़ देखे, है ना। आप पूरा सभी वीडियो को पूरा देखिए, आधा अधूरा मत देखिए, है ना। न यदि आधा अधूरा देखते हैं तो आप एग्जाम में जो सवाल बनाएंगे वो मॉडल, मॉडल क्वेश्चन आप समझ नहीं पाएंगे, इसलिए आपको पूरा वीडियो देखना है, है ना। यदि आप अपना भविष्य अच्छा बनाना चाहते हैं, यदि आप चाहते हैं कि आप परीक्षा में अच्छा करें, तो आपको पूरा वीडियो देखना है, अन्यथा आपका समय बर्बाद हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। Past Tense, है ना। Past Tense में वैसे वर्ब आता है जो बीते समय को दिखाता है। आप पहले से भी जानते होंगे, पहले definition देखते हैं, है ना। जिस the verb that shows past time is called in past tense, है ना। लिखा the verb, वैसा verb that shows past time, ये वैसा वर्ब जो पास्ट टाइम को शो करता है is called कहलाता है इन Past Tense. हिंदी भी देखें, जिस वर्ब से बीते समय का बोध हो उसे Past Tense में कहा जाता है। जिस वर्ब से किस समय का बोध होगा, बीते समय का बोध होगा, उसको Past Tense में कहा जाता है। बात है समझ में? तो पहला देखिए क्या लिखा है, है ना। एग्जाम्पल देखिए, वे लोग पटना गए, इसमें वर्ब ये है गए। जब कहते हैं गए तो बीते समय में जाने का बोध होता है, तो ये गए जो जाना का रूप है ये Past Tense में है। इसका सब्जेक्ट वे लोग है, पटना अदर वर्ड है, इसको अंग्रेजी में बनाते हैं, वे लोग का अंग्रेजी दे सब्जेक्ट हो गया, है ना। गए जो है इसके लिए वेंट हुआ, पटना के लिए टू पटना अदर वर्ड हो गया। तो ये जिस तरह हिंदी में गए हैं उसी तरह इंग्लिश में वेंट है, जो बीते समय को दिखाता है। गए के तरह ही ये भी कौन Tense में होगा, Past Tense में। फिर जैसे देखिए, वह किताब पढ़ रही थी, वर्ब यहाँ है पढ़ रही थी, मतलब पढ़ने की क्रिया बीते समय में जारी थी, है ना, लेकिन यह बीते समय को दिखाता है, पढ़ रही थी बीते समय में, है ना। तो ये भी कौन Tense हो गया, Past Tense में। वह इसका सब्जेक्ट है, किताब ऑब्जेक्ट, अंग्रेजी भी देख सकते हैं, वह का अंग्रेजी शी हुआ, है ना, किताब का अंग्रेजी बुक ऑब्जेक्ट हो गया, पढ़ रही थी के लिए वाज रीडिंग वर्ब हुआ, तो है ना, जिस तरह पढ़ रही थी से बीते समय का बोध होता, उसी तरह इस वाज रीडिंग से होता है, उसी के तरह ये भी कौन Tense में है, Past Tense में है, है ना। मैंने, मैंने मैं ताजमहल देख लिया था, देखिए देख लिया था तो बीते समय को दिखाता है, तो ये भी कौन Tense में है, Past Tense में है, है ना। तो मैंने इसका अंग्रेजी देख, इसमें सब्जेक्ट मैंने है, ताजमहल ऑब्जेक्ट है, मैंने का अंग्रेजी देख लिया था, हैड सीन, ताजमहल ऑब्जेक्ट है, द ताज यहाँ आ गया, तो ये Past Tense में हुआ। तो ये अभी आपने Past Tense का definition एग्जाम्पल देखा, जिस वर्ब से बीते समय का बोध होता है, है ना, वह Past Tense में होता है। जो एग्जाम्पल देखे, definition देखे, उम्मीद है कि आप समझते होंगे।
है ना। अब चलिए हम लोग देखते हैं आगे। प्रेजेंट Tense आपने पढ़ा, प्रेजेंट Tense के तरह ही Past Tense के फोर काइंड्स होते हैं, है ना। जिस तरह प्रेजेंट Tense के चार काइंड्स, उसी तरह Past Tense के भी फोर काइंड्स होते हैं। सबका नाम आप देख सकते हैं। या देखिए लिखा there are four kinds of past tense, past indefinite tense और simple past tense, past imperfect या प्रोग्रेसिव या continuous tense, past perfect tense और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense, है ना। पास्ट इंडेफिनिट हो गया, पास्ट इंपरफेक्ट हो गया, पास्ट परफेक्ट हो गया और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो गया, है ना। चलिए हम लोग देखते हैं। अब सबसे पहला है पास्ट इंडेफिनिट। देखो लिखा the simple action in past time is called in past indefinite tense. क्या लिखा? द सिंपल एक्शन, सामान्य क्रिया, इन पास्ट टाइम बीते समय का, इज कॉल्ड कहलाती है इन Past Tense. बीते समय की कैसी क्रिया? सामान्य क्रिया। सामान्य मतलब जो जनरली होती रहती थी, बीते समय में ऐसा लोग करते थे, जैसे वो गाना गाती थी, वे लोग खाना टहलते थे, मोहन बाजार गया, इस तरह जनरली जो होता था बीते समय में वह पास्ट इंडेफिनिट में होता है, है ना। देखिए लिखा बीते समय की सामान्य क्रिया को पास्ट इंडेफिनिट Tense में कहा जाता है, है ना। जैसे वे लोग सुबह में टहलते थे या टहले, मतलब टहलते थे या टहले, जनरली करते थे, जब जब सुबह होती थी वह टहलते थे, टहलना उसकी सामान्य क्रिया थी, तो ये पास्ट इंडेफिनिट है। अंग्रेजी इसका होता they walked in the morning, तो यहाँ वॉक्ड वर्ब है, ये पास्ट इंडेफिनिट में है, वे लोग के लिए दे सब्जेक्ट हो गया, टहलते थे या ये सॉरी सुबह में इन द मॉर्निंग हो गया, है ना। वह रसोई घर में गाना गाती थी या गाई, गाना गाती थी या गाई, जब जब जाती थी गाना गाते रहती थी, खाना बनाती रहती थी, पास्ट इंडेफिनिट हो गया, बीते समय की सामान्य क्रिया है इसलिए, है ना। फिर जैसे देखिए she sang a song तो इन द किचन, वह का अंग्रेजी यहाँ देखिए शी हो गया, रसोई घर में इन द किचन हो गया, है ना। गाना गाती थी या गाई, सैंग पास्ट इंडेफिनिट में बी टू हो गया, है ना। इस तरह बीते समय की सामान्य क्रिया किस Tense में होती है? पास्ट इंडेफिनिट में होती है। चलिए हम कुछ और देखते हैं आगे। अब इसकी देखिए Identity, पहचान। आप पास्ट इंडेफिनिट Tense को पहचानते कैसे हैं? इन हिंदी देखिए या ये ई अथवा ताथा तिथि थे थे। हिंदी क्रिया में या ये ई अथवा ताथा तिथि ते थे लगा रहे। जैसे टहलना है, टहला, टहली, टहले, या ये ही लग गया, या टहलता था, टहलती थी, टहलते थे, ताथा तिथि ते थे लग गया। जाना क्रिया है तो गया, गई, गए हो गया, अर्थात या ये ही लग गया। जाता था, जाती थी, जाते थे, ताथा तिथि ते थे लग गया। इस तरह होता है।
तो ये देखिए वे लोग बाजार गए, देखिए गए ये हो गया पास्ट इंडेफिनिट में। मोहन गाना गाता था, ताथा हो गया पास्ट इंडेफिनिट में। देखिए फिर देखिए बी नंबर में in English B two, English में क्या लगा रहता है, बी टू लगा रहता है। वी हेल्प्ड, देखिए helped V two past indefinite में। Mohan sang, sang V two past indefinite में। अब एफर्मेटिव स्ट्रक्चर देखिए subject plus V two plus object है। Negative subject did not V one plus object है। इंटरोगेटिव स्ट्रक्चर दो तरह का होता है, पहला यस नो है ना, देख सकते हैं subject yes no did plus subject bracket में नॉट है, वी वन ऑब्जेक्ट लास्ट में क्वेश्चन मार्क है। फिर डब्ल्यू एच स्ट्रक्चर भी है, है ना, देखिए यहाँ डब्ल्यू एच स्ट्रक्चर है, W H word did subject bracket में not V one object last में क्वेश्चन मार्क। तब फिर emphatic structure subject plus did plus V one plus object, इस तरह इसका स्ट्रक्चर होता है। ये सभी कौन Tense में हो जाता है, पास्ट इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर है। इससे आगे हम इसके बाद वाले वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों आपको कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा ध्यान से देखिए, पूरा देखिए और लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जय हिंद।